हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग अपना Lecture 3 डिजिटल का डिस्कस करने जा रहे हैं। तो आज आप लोग टॉपिक का हेडिंग दे दीजिए। टॉपिक का हेडिंग है arithmetic, arithmetic operation, arithmetic operation of number system, number system. मतलब कि अलग-अलग नंबर सिस्टम में, जैसे कि हम लोग डेसिमल नंबर सिस्टम में पढ़े हैं कि हम लोग एडिशन कैसे करते हैं, सब्सट्रैक्शन कैसे करते हैं, मल्टीप्लिकेशन कैसे करते हैं, वैसे ही अलग-अलग सिस्टम में हम लोग कैसे अरिथमेटिक ऑपरेशन करेंगे, एडिशन, सब्सट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, ये सब हम लोग देखने जा रहे हैं। पिछले क्लास में आप लोगों को हम एक डेसिमल सिस्टम से दूसरे डेसिमल सिस्टम का कन्वर्जन बताए और आज की क्लास में हम लोग एरिथमेटिक ऑपरेशन देखेंगे। तो एरिथमेटिक ऑपरेशन में हम लोग का जो पहला हेडिंग है, फर्स्ट है binary, binary addition. Binary addition. Binary number को हम लोग कैसे ऐड करते हैं? तो बाइनरी नंबर आप लोगों को पता है, बाइनरी नंबर में क्या-क्या होता है, 0 एंड 1, दो ही डिजिट से मिलके बनता है बाइनरी नंबर। तो हमको इसका एडिशन पढ़ना है, मतलब कि कितना भी बड़ा नंबर दिया हुआ है अगर बाइनरी फॉर्म में है तो उसको हम लोग 0 1 का यूज करके लिखेंगे, तो उसका एडिशन भी जो होगा वो भी 0 और 1 के ही फॉर्म में आएगा। तो इसमें हम लोग लिख सकते हैं एडिशन जो होता है बाइनरी नंबर का, 0 प्लस 0, 0 प्लस 0 होता है 0, और 0 प्लस 1 होता है 1, 1 प्लस 1 होता है 10, और 1 प्लस 1 प्लस 1 होता है 11। ओके, और 1 प्लस 1 प्लस 1 प्लस 1 कितना हो जाएगा, 11। तो ये हो जाएगा 11 प्लस 1।
हंड्रेड हो जाएगा, है ना? ऐसे ही अगर आप लोग one plus one plus one plus one plus one करिएगा तो कितना हो जाएगा? वन वन वन। इस तरह से मैं आप लोगों को एग्जाम्पल बताया किस तरह से हम लोग एडिशन करते हैं इसमें। आप कुछ एग्जाम्पल ले लेते हैं तो पूरा क्लियर हो जाएगा आप लोगों को। जैसे कि एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, एग्जाम्पल एक दिया हुआ है आप लोगों को, ऐड करना है one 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 zero one one zero zero one. यहाँ दिया हुआ है one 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 zero zero one zero zero one. यहाँ दिया हुआ है one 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 zero zero one one और यहाँ दिया है one one zero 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 zero. इसका एडिशन आप लोगों को करना है। तो एग्जाम्पल थोड़ा बड़ा ले लिए, थोड़ा छोटा एग्जाम्पल लेते हैं ताकि जल्दी से बन जाएगा। इसको यहाँ से हटा देते हैं, है ना, थोड़ा जल्दी बन जाएगा। बहुत बड़ा एग्जाम्पल लेके कुछ ज़्यादा बेनिफिट होने वाला नहीं है। तो ये एग्जाम्पल देखते हैं। अब यहाँ देखिए आप लोग, one plus one, one plus one कितना होता है? वन प्लस वन होता है टेन। ये और ये मिलकर कितना आ गया? टेन। टेन में फिर वन जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा? एलेवन। और एलेवन में फिर वन जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा? यहाँ तक हो गया एलेवन, और एलेवन में वन जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा? वन हंड्रेड टेन हो जाएगा। वन हंड्रेड टेन हो जाएगा। तो वन हंड्रेड टे का टेन का जो राइट में सबसे डिजिट है उसको लिखेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? जीरो आ जाएगा। और कैरी कितना हो जाएगा? वन वन। कैरी कितना हो गया? वन वन। अब वन वन में फिर क्या जोड़ना है? वन वन में जोड़ना है ये वाला वन, तो ये हो जाएगा हंड्रेड, ये हो जाएगा हंड्रेड। और हंड्रेड में फिर ये वाला वन जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा? वन जीरो वन। और वन जीरो वन में फिर ये वाला वन जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा वन वन टेन, और ये हो जाएगा वन, और ये हो जाएगा वन, वन वन जीरो। तो फिर इसमें क्या हो गया? यहाँ पे, यहाँ पे आ गया जीरो, और फिर आपके पास कैरी कितना हो गया? आपके पास कैरी हो गया, कैरी हो गया एलेवन। फिर कैरी कितना हो गया? फिर कैरी मेरे पास हो गया एलेवन। अब एलेवन में फिर वन जोड़ेंगे, ये वाला वन, तो कितना आ जाएगा? Eleven plus one हंड्रेड। हंड्रेड में फिर ये वाला वन जोड़िएगा तो कितना आएगा? वन ज़ीरो वन। और वन ज़ीरो वन का यहाँ पे क्या आ जाएगा? आ जाएगा यहाँ पे वन। राइट हैंड साइड में जो नंबर है वहाँ लिखते हैं। और कैरी कितना बचा इस बार? इस बार कैरी बचा टेन। अब टेन में ये वाला वन जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा? एलेवन। और इसमें फिर ये वाला वन जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा? ये वाला वन जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा? हंड्रेड हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे हंड्रेड, है ना? तो फाइनल आंसर मेरा क्या आ गया? फाइनल आंसर आ गया one zero zero one zero zero. ये आ गया आपका फाइनल आंसर। तो इसमें क्या ध्यान देने का बात है? क्या ध्यान देने का बात है कि आपको वन वन जोड़ेंगे तो टेन आएगा और टेन में जब वन जोड़ेंगे तो एलेवन आएगा। एलेवन में जब वन जोड़ेंगे तो ये हंड्रेड आएगा। हंड्रेड में जब वन जोड़ेंगे तो वन ज़ीरो वन आएगा। वन ज़ीरो वन में जब वन जोड़ेंगे तो ये आपका वन वन ज़ीरो आएगा और वन ज़ीरो वन में वन जोड़ेंगे तो वन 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 आएगा। फिर वन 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 में वन जोड़िएगा तो क्या आएगा? थाउज़ेंड आएगा। इस तरह से ये बढ़ते जाएगा, ठीक है? आप लोग दोबारा वीडियो इसको अगर दिक्कत होगा चला के देख लीजिएगा किस तरह से हम लोग एडिशन करते हैं। आपको यहाँ पूरा डिटेल में हम ये चीज़ बता दिए, ठीक है? ये पूरा डिटेल में बता दिए आपको। टेन में वन जोड़े अलेवन आया, अलेवन में वन जोड़े कितना आया? हंड्रेड आया। हंड्रेड में वन जोड़े तो वन ज़ीरो वन आया। फिर वन ज़ीरो वन में वन जोड़े तो वन टेन आया। वन टेन वन में वन जोड़े तो वन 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 आया। वन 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 में वन जोड़े तो थाउज़ेंड आया, है ना? इस तरह से हम लोग एडिशन करते हैं। तो उम्मीद है कि आप लोग को एडिशन समझ में आ गया होगा। तो इसको इरेज करते हैं। फिर से एक बार बता देते हैं। वन में वन जोड़ेंगे टेन आएगा। टेन में वन जोड़ेंगे एलेवन आएगा। एलेवन में वन जोड़ेंगे हंड्रेड आएगा। हंड्रेड में वन जोड़ेंगे वन ज़ीरो वन आएगा। वन ज़ीरो वन में जोड़ेंगे ये आएगा। इसमें वन जोड़ेंगे, इसमें वन जोड़ेंगे तो ये थाउज़ेंड आएगा। इस तरह से हम लोग बाइनरी का एडिशन करते हैं, ठीक है। जैसे अगर मान लीजिए कि आपका ये आ गया तो इसमें ये लिखेंगे और कैरी कितना ले लेंगे, कैरी जाएगा हंड्रेड, ठीक है। अगर किसी एडिशन में मान लीजिए आपका आया थाउज़ेंड, सब जोड़ने पे थाउज़ेंड आया, तो ज़ीरो लिख लेंगे या कैरी कितना होगा, कैरी होगा वन हंड्रेड, ठीक है। जैसे कि पिछले एग्जाम्पल में आप लोगों को बताए। तो इस तरह से हम लोग बाइनरी का क्या करते हैं, एडिशन करते हैं। तो उम्मीद है कि आप लोग को ये समझ में आ गया होगा।
तो बाइनरी का एडिशन हम लोग सीख लिए। अब हम लोग आते हैं बाइनरी के सब्ट्रैक्शन पे। इसको नोट कर लेंगे, इरेज करते हैं। अब हम लोग आते हैं subtraction, subtraction of binary number. Binary number का सब्ट्रैक्शन कैसे करते हैं, घटाते कैसे हैं। जैसे आप लोग को दिया हुआ है one zero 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 one zero zero one, इसमें से अगर आपको बोल रहा है इसको घटाने के लिए, इसको घटाने के लिए बोल रहा है, बोल रहा है कि इसको माइनस कीजिए, ठीक है, एग्जाम्पल है। तो यहाँ पे क्या होगा, वन में से वन जाएगा तो आएगा जीरो, और ये जीरो में से वन जाएगा तो ये छोटा है तो इसको हम लोग इस तरह से सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते हैं, तो हम लोग कैरी लेंगे। तो यहाँ जाएंगे तो खुद जीरो है तो ये कैरी नहीं दे पाएगा, तो ये अगले से मांगेगा, तो ये इसको कैरी देगा कितना, टू कैरी देगा। इसको कितना कैरी देगा, टू। और टू में से फिर क्या हो जाएगा, एक कैरी इसको ट्रांसफर हो जाएगा। तो यहाँ कितना कैरी आया, यहाँ कैरी आया टू, ठीक है। यहाँ पे कैरी कितना आएगा, यहाँ आएगा टू, और यहाँ क्या बच जाएगा, यहाँ बच जाएगा वन। जैसे कि हम लोग एग्जाम्पल बताते हैं आपको, फाइव एट थ्री सेवन, और यहाँ घटाना है आपको फाइव नाइन। अगर मान लीजिए इसको आपको माइनस करना है तो कैसे माइनस होगा, ये इसको कैरी देगा, कितना कैरी देता है, टेन देता है, और यहाँ पे कितना बच जाता है, यहाँ पे घटता कितना है, एक कम होता है, ठीक है ना। तो यहाँ टेन कैरी देगा तो कितना हो जाएगा, सॉरी यहाँ पे मान लीजिए हम लिख लेते हैं नाइन, यहाँ पे नाइन लिख लेते हैं ना। तो ये क्या हो जाएगा, सेवनटीन, सेवनटीन में से नाइन गया, एट बचेगा, और यहाँ पे क्या बचा हुआ रहेगा, यहाँ पे टू बचा हुआ रहेगा, इसमें एक घटा है। तो फिर ये इसको जब कैरी देगा तो ये कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा, बारह में से नौ गया, बारह में से नौ गया, तीन हो जाएगा, और यहाँ पे हो जाएगा सात, यहाँ पे हो जाएगा पाँच। मतलब कैरी जो ट्रांसफर करता है टेन ट्रांसफर करता है, और खुद कितना कम हो जाता है, ए वन कम होता है। तो ये इसको कैरी कितना ट्रांसफर किया, टू ट्रांसफर किया। अब ये जो है ये इसको कैरी ट्रांसफर करेगा तो टू ट्रांसफर करेगा। कैरी कितना ट्रांसफर करेगा, टू, क्योंकि ये बाइनरी सिस्टम है तो बाइनरी सिस्टम में ये ट्रांसफर कितना करेगा, टू करेगा, ठीक है।
डेसिमल में टेन, क्योंकि बाइनरी में डिजिट का संख्या कितना होता है? दो होता है, इसीलिए टू कैरी ट्रांसफ़र करेगा। अब यहाँ क्या बच जाएगा? अब यहाँ बच जाएगा वन, यहाँ क्या बचेगा? वन बचेगा, और यहाँ कितना हो जाएगा? टू हो जाएगा। टू में से वन गया, यहाँ वन बचेगा, और यहाँ क्या बच गया? वन बच गया, और ये क्या हो गया अब? ये हो गया ज़ीरो, ये अपना ट्रांसफ़र कर दिया था वन, तो ये हो गया ज़ीरो, ठीक है। तो ज़ीरो हो गया तो ज़ीरो में से ज़ीरो गया ज़ीरो, ज़ीरो, और ये फिर यहाँ पे आइए, ये वन है तो यहाँ ज़ीरो है, तो ये इसको ट्रांसफ़र करेगा कितना? टू ट्रांसफ़र करेगा। फिर ये इसको कितना ट्रांसफ़र करेगा? टू ट्रांसफ़र करेगा। टू में से वन गया वन, और यहाँ पे क्या बच जाएगा? यहाँ बच जाएगा वन, यहाँ क्या बचेगा? वन बचेगा, क्योंकि जब कैरी ट्रांसफ़र करता है तो आपका डिजिट कितना घटता है? वन घटता है, और ट्रांसफ़र कितना करता है? यहाँ टेन कर रहा है, डेसिमल सिस्टम है तो ये बाइनरी सिस्टम है तो टू ट्रांसफ़र करेगा। फिर से एक बार बताते हैं, देखिए इसको एक बार इसको फिर से हम समझाते हैं। आंसर आपका ये आ गया। फिर से हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, पूरा क्लियर करेंगे इसको। सब्ट्रैक्शन में ज़्यादा दिक्कत होता है तो इसलिए इसको थोड़ा अच्छा से समझ लीजिएगा। सब्ट्रैक्शन में हम देखें ज़्यादा दिक्कत होता है। फाइव फोर थ्री टू, और यहाँ हो गया एट नाइन फोर, इसको हम घटाना है तो यहाँ टू है तो इससे हम एक कैरी लेते हैं। मान लीजिए कि ये रहा, ये ज़ीरो है, ये ज़ीरो है, है ना, तो इससे हम कैरी लेंगे तो इसके पास कुछ नहीं है तो ये क्या करेगा, इससे एक कैरी लेगा और खुद कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा, और टेन में से एक कैरी इसको दे देगा तो ये अब कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। दस कैरी देगा तो ये हो जाएगा बारह, तो बारह में से आठ गया चार, और यहाँ कितना बचा, देखिए यहाँ कितना बचा, यहाँ ब्लैक से जो दिखा रहे हैं यहाँ कितना बच गया, यहाँ बच गया नौ, नौ में से नौ गया ज़ीरो, और यहाँ कितना बचा, यहाँ बचा तीन, यहाँ कितना बचा तीन, तो फिर एक कैरी लेगा तो ये हो जाएगा तेरह, तेरह में से चार गया नौ, और यहाँ बच जाएगा चार, चार में से एक गया तीन। तो ये इस तरह से हम लोग करते हैं, जो कैरी देता है टेन ट्रांसफर करता है और खुद कितना कम हो जाता है, एक कम हो जाता है, जितना रहता है उससे एक कम हो जाता है। अगर मान लीजिए दस है तो कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा, नौ है तो आठ हो जाएगा। कैरी वन ट्रांसफर करता है लेकिन उसमें कितना ऐड होता है, टेन ऐड होता है। इसको समझ समझ गए होंगे तो आपको वो भी समझ में आ जाएगा। फिर से एक बार इसको आप देख लीजिए, मान लीजिए यहाँ फोर है और यहाँ ज़ीरो है, ये इसको कैरी ट्रांसफर करेगा नहीं क्योंकि ये ज़ीरो है, तो ये इससे उधार मांगेगा, तो ये इसको ट्रांसफर किया टेन, कितना ट्रांसफर किया, टेन ट्रांसफर किया। अब इस टेन में से एक इसको ट्रांसफर करेगा, लेकिन यहाँ पे जाएगा कितना, टेन जाएगा, वन भेजेंगे तो ये कितना हो जाएगा, बारह, बारह में से आठ गया चार, और यहाँ पे रेड से दिखा रहे हैं, यहाँ पे कितना बच गया, यहाँ टेन था, एक इसको भेज दिया तो यहाँ बचा नौ नौ में से नौ गया, नाइन में से नाइन गया ज़ीरो। और ब्लू से दिखा रहे ब्लू से देखिए यहाँ पे कितना बचा, यहाँ पे हमारा बच गया तीन, तो ये इससे एक मांगेगा तो ये हो जाएगा तेरह, तेरह में से चार गया, तेरह में से चार गया नौ, और यहाँ बच जाएगा ये पाँच के पास जो पाँच था वहाँ कितना बच जाएगा, वहाँ चार बच जाएगा, चार में से एक गया तीन, ठीक है। ये समझ में आ गया। तो ठीक ऐसे ही हम लोग यहाँ पर भी करते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल एक लेते हैं, one zero zero one one zero one, और यहाँ पे है आपका one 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 zero zero one zero. इसको हमको घटाना है तो वन में से वन जाएगा तो कितना हो जाएगा ज़ीरो, और यहाँ पे अब है देखिए यहाँ पे है ज़ीरो और यहाँ पे है वन, तो ये सब्ट्रैक्ट नहीं होगा, तो इससे ये कैरी मांगेगा, कैरी मांगेगा तो ये कितना हो जाएगा टू हो जाएगा, टू में से वन गया वन, और यहाँ जब कैरी ये दे देगा तो खुद कितना हो जाएगा, ये खुद ज़ीरो हो जाएगा। और इसमें से वन घटाना है तो नहीं होगा, तब ये इससे कैरी मांगेगा तो फिर ये कितना हो जाएगा टू हो जाएगा, टू में से वन गया वन, अब ये फिर कितना हो जाएगा, ये कैरी दे दिया वन तो ये ज़ीरो हो जाएगा, तो ज़ीरो में से ज़ीरो गया ज़ीरो, ये भी ज़ीरो, और यहाँ पे ये वन है और ये ज़ीरो है, तो ये मांगेगा इससे कैरी, ये हो जाएगा टू, टू में से वन गया वन, और यहाँ पे कैरी ये दे दिया तो खुद कितना हो जाएगा, ये कम हो जाएगा मतलब ज़ीरो हो जाएगा। तो फाइनल आंसर क्या आ गया, one double zero one one zero, ठीक है। तो ये बाइनरी का सब्ट्रैक्शन है, बाइनरी का सब्ट्रैक्शन हमको उम्मीद है कि समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं बाइनरी का मल्टीप्लीकेशन। ये पेज नंबर थ्री है हम लोग का। बाइनरी का अब हम लोग मल्टीप्लीकेशन देखेंगे। सब्ट्रैक्शन में हमको उम्मीद है कि अब दिक्कत तो नहीं होना चाहिए, सब्ट्रैक्शन में दिक्कत नहीं होना चाहिए। एक एग्जांपल और देख लीजिए। देखिए ये वन में से ये वन आ गया तो ज़ीरो बच गया, और ये वन से ये वन गया तो ज़ीरो हो गया, और ये वन से ये वन गया ज़ीरो हो गया, और ये वन से ये ज़ीरो गया ज़ीरो, और इससे ये गया ज़ीरो, और ये वन से ये गया ज़ीरो, और वन में से ज़ीरो गया वन। ये तो सिंपल था। एक और यहाँ पे लेते हैं example, one one zero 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 one one, यहाँ पे zero one one zero one zero, इसको हमको घटाना है। तो ये वन में से ये ज़ीरो गया तो वन हो गया, और ये वन में से ये वन गया तो ये हो गया ज़ीरो, और ये ज़ीरो से वन गया, ज़ीरो से वन नहीं जाएगा तो ये इससे कैरी मांगेगा, तो इसके पास नहीं है तो ये इससे मांगेगा, इसके पास भी नहीं है तो ये इससे मांगेगा, तो ये देगा वन, तो ये बन जाएगा, ये वन इसको देगा।
आपको रेड कलर से दिखा रहे हैं, इसको देगा वन, इसको मिलेगा वन इसके बगल वाले से, तो ये हो जाएगा टू। अब ये टू हो गया तो ये इसको दे देगा टू और खुद बन जाएगा वन, और ये टू फिर इसको दे देगा तो ये हो जाएगा अब टू, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा अब टू, और खुद पीछे वाला हो जाएगा वन, तो ये टू हो गया तो टू में से वन गया वन, पीछे वाला के पास वन बचा हुआ है, वन में से जीरो गया वन, और उसके पीछे वाले के पास भी वन बचा हुआ है तो वन में से वन गया जीरो, और इसके पीछे वाले के पास जीरो बचा हुआ है तो जीरो में से जीरो गया जीरो, और ये तो वन का वन। तो इस तरह से हम लोग सब्ट्रैक्ट करते हैं बाइनरी नंबर को। कैरी फॉरवर्ड करेगा तो अपने अगला वाला को टू फॉरवर्ड करेगा और खुद क्या हो जाएगा, एक कम हो जाएगा बाइनरी में, बाइनरी नंबर सिस्टम में। तो उम्मीद है कि अब समझ में आ गया होगा आप लोगों को। अब हम लोग देखते हैं बाइनरी का मल्टीप्लीकेशन, इसको मिटा मिटा देते हैं। Multiplication of multiplication of binary multiplication of binary number. Binary number का मल्टीप्लीकेशन कैसे करते हैं, देखिए एग्जांपल लेते हैं। देखिए ये मान लीजिए आपका नंबर दिया हुआ है और इसको बोल रहा है मल्टीप्लाई कीजिए, इससे मल्टीप्लाई कीजिए, है ना। तो मल्टीप्लीकेशन का क्या है, वन में वन से मल्टीप्लाई होगा तो आएगा वन, जीरो में वन से मल्टीप्लाई होगा तो आएगा जीरो, और जीरो में जीरो से मल्टीप्लाई होगा तो आएगा जीरो। तो आप लोग मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये लिखिएगा, तो एक दो तीन चार पाँच, पाँच तो जीरो आ जाएगा, जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो। अब वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो एज इट इज वैसे ही रह जाएगा जो नंबर है, तो ये हो जाएगा one one zero one one. Right में एक प्लेस छोड़ के लिखेंगे, राइट में एक प्लेस हम लोग छोड़ के लिखेंगे। अब फिर जीरो में मल्टीप्लाई होगा तो पाँच तो जीरो आ जाएगा, एक दो तीन चार पाँच। अब फिर वन से मल्टीप्लाई होगा, राइट में वन प्लेस छोड़ छोड़ के लिख रहे हैं तो ये हो जाएगा one one zero one one. अब इसको क्या करेंगे, ऐड कर देंगे, इसको क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा जीरो, ये हो जाएगा वन, ये हो जाएगा वन, और ये वन और ये हो जाएगा वन प्लस वन, टेन हो जाएगा। वन प्लस वन, टेन। और कैरी कितना होगा? वन होगा। तो फिर कैरी वाला वन और ये वन, दोनों मिलकर कितना हो जाएगा? वन प्लस वन, टेन। फिर कैरी कितना हो जाएगा? वन। कैरी वाला वन और ये वाला वन, दोनों को मिला के जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? टेन हो जाएगा। तो टेन का ज़ीरो, फिर कैरी वन और कैरी वाला वन और ये वाला वन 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 हो जाएगा टेन। तो आंसर मेरा क्या आ गया? आंसर आ गया ये। ये हुआ बाइनरी का मल्टीप्लीकेशन। अगर आपको बाइनरी का एडिशन आता है तो बाइनरी का मल्टीप्लीकेशन बहुत ईजी है, लेकिन एडिशन अच्छा से आना चाहिए। तीन चार अंक के बाद अगर आपको दिक्कत होने लगेगा तो फिर आप क्वेश्चन नहीं बना पाइए, क्योंकि आपका IES का आया हुआ क्वेश्चन दिखाएँगे जिसमें कि आपको एडिशन अगर नहीं क्लियर है तो नहीं बनेगा, है ना। मल्टीप्लीकेशन कुछ नहीं है, अगर एडिशन आपको क्लियर है तो बाइनरी का मल्टीप्लीकेशन आपके को कितना भी भारी कोई पूछेगा बना लीजिएगा। एडिशन में ही लोग फंसते हैं, तो एडिशन का हम बहुत अच्छा से एग्जाम्पल और डिटेल में बताए हैं, उसको आप लोग जरूर देख लीजिएगा। और सब्सट्रैक्शन का भी उम्मीद है कि क्लियर हो गया होगा। तो ये है बाइनरी का मल्टीप्लीकेशन। एडिशन आता है तो ये बहुत ही ईजी है, क्योंकि मल्टीप्लीकेशन में कुछ करना नहीं है, सिंपल मल्टीप्लाई करना है और राइट में एक एक प्लेस जैसे हम लोग पहले डेसिमल का मल्टीप्लाई सीखे हैं वैसे ही करते हैं। खाली इसको ऐड करने में आपको दिक्कत होगा अगर एडिशन से अच्छा से नहीं आता है तब, ठीक है। तो ये हो गया आप लोग आप लोगों का मल्टीप्लीकेशन, बाइनरी का मल्टीप्लीकेशन, ठीक है। इसको नोट कर लीजिए, उम्मीद है कि ये समझ में आया होगा। और एग्जाम्पल लेते हैं एक और, इसको इरेज कर देते हैं। एक और एग्जाम्पल लेते हैं मल्टीप्लीकेशन का। मल्टीप्लीकेशन का दिया हुआ है one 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 one, तीन चार ठो वन दिया हुआ है, ये दिया हुआ है बाइनरी में, और कह रहा है इसको मल्टीप्लाई कीजिए, इसे मल्टीप्लाई कीजिए, है ना। तो लिख लेते हैं, दो उपाय है, शॉर्टकट भी आपको बता देंगे। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा भाई, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक एक अंक छोड़ के लिखना है, एक दो तीन चार, हो गया। अब ऐड करना है, ऐड करने के लिए क्या करेंगे हम लोग, ये हो गया वन एज इट इज, और वन वन जुटेगा ये और ये, तो कितना हो जाएगा टेन। हाथ में कितना कैरी आया, कैरी आया वन। अब वन वन प्लस ये वाला वन, वन प्लस ये वाला one, ten, one plus one कितना हुआ टेन, और टेन में ये वाला वन जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा एलेवन, और एलेवन में ये वाला वन जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हंड्रेड, ये हो जाएगा हंड्रेड। तो हंड्रेड के लिए यहाँ क्या लिखेंगे, हंड्रेड के लिए यहाँ लिखेंगे जीरो। और इस बार कैरी कितना बचा, टेन बचा। कैरी कितना बचा, कैरी बचा हम लोगों का टेन।
पूरा मल्टीप्लीकेशन में एडिशन ही ज़रूरी है। कैरी बचा टेन। अब टेन में देखिए, अब टेन में क्या करेंगे? टेन में ये वाला वन जोड़ेंगे। ग्रीन से लिखे हैं, देखिए। टेन में जोड़ेंगे ये वाला वन तो हमारा कैरी कितना है? कैरी टेन है। टेन में ये वाला वन जोड़ेंगे तो हो जाएगा एलेवन। एलेवन में उसके नीचे वाला वन जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा हंड्रेड। अब हंड्रेड में उसके नीचे वाला वन जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा वन ज़ीरो वन। और वन ज़ीरो वन में फिर ये वाला वन जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा, ये हो जाएगा टेन तो ज़ीरो और ये वन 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 ज़ीरो। तो वन वन ज़ीरो के लिए यहाँ क्या लिख लेंगे? वन यहाँ लिख लेंगे ज़ीरो, वन वन ज़ीरो के लिए यहाँ लिख लेंगे ज़ीरो। और इस बार कैरी कितना बचेगा हाथ में? कैरी बचेगा मेरा वन वन, ये वाला कैरी में बचेगा। कैरी कितना बचा? वन वन। और वन वन में ये वाला वन जोड़ेंगे ब्लैक से लिखे हैं तो कितना हो जाएगा? हंड्रेड। हंड्रेड में फिर ये वाला वन जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? One zero one. One zero one में फिर ये वाला वन जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? वन वन ज़ीरो। तो फिर इस बार क्या हो जाएगा? यहाँ हो जाएगा ज़ीरो और कैरी कितना बचेगा मेरा? कैरी बचेगा एलेवन। इस बार कैरी कितना बचेगा? एलेवन। एलेवन में देखिए ये दिखा रहा है रेड कलर से, तो एलेवन में वन जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा हंड्रेड। और हंड्रेड में फिर ये वाला वन जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका one zero one. One zero one में आपका कितना हो जाएगा? यहाँ हो जाएगा वन और आपका कैरी कितना बचेगा इस बार? टेन। कैरी कितना बचेगा? टेन बचेगा। कैरी आपका बच गया टेन, तो ये लिख लेंगे टेन। अब टेन में ये वाला वन जोड़ेंगे, टेन में ये वाला वन जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? एलेवन। तो यहाँ पे लिख लेंगे एलेवन। ठीक है, तो आंसर क्या आ गया आपका? One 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 zero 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 one, ये आ गया आपका आंसर। ट्रिपल वन, चार ठो ज़ीरो और वन। अब देखिए ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा कैसे हम जोड़ रहे हैं। अब आपको शॉर्टकट बता दे रहे हैं, इतना करने का भी जरूरत नहीं है, शॉर्टकट हम बता दे रहे हैं जो कि बहुत ही आप लोगों को ईजी पड़ेगा। लेकिन ये आपका मेथड जानना जरूरी है क्योंकि इंजीनियरिंग सर्विस में ऐसा क्वेश्चन आया है या कोई कोई पीएसयू में भी जहाँ की आपको मल्टीप्लीकेशन करना अगर नहीं आता है तो नहीं बना पाइएगा। ठीक है, डायरेक्ट मल्टीप्लीकेशन पूछेगा तो बना लीजिएगा, लेकिन अच्छा क्वेश्चन नहीं बन पाएगा। दिखाएंगे क्वेश्चन, तो इसको शॉर्टकट देखिए, आपका क्या है, चार ठो वन है और ये भी चार ठो वन है, इसको आपको मल्टीप्लाई करना है। तो पहले क्या कीजिए ना, जो नंबर दिया हुआ है आपका, इसको आप लोग बदल लीजिए डेसिमल फॉर्म में, और इसको भी किसमें बदल लीजिए, डेसिमल में बदल लीजिए। तो कोड हम लोग बताए हैं आप लोग को कि कैसे कोड का यूज करके बदलते हैं। तो कैसे बदलेंगे, तो यहाँ लिख लेंगे वन टू फोर एट सोलह बत्तीस, ऐसे चौंसठ एक सौ अट्ठाईस दो सौ छप्पन बढ़ते जाएगा। अब इस कोड में चार ठो वन लगातार है, तो ये कर दिए वन, ये कर दिए वन, ये कर दिए वन और ये कर दिए वन। तो इसको वन को, टू को, फोर को और एट, एट को, इसको क्या कर लेंगे, ऐड कर लेंगे। ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, आठ चार बारह एक तेरह एक आठ चार बारह, एक तेरह, एक चौदह, फोर्टीन हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा, है ना? फोर्टीन एक फिफ्टीन, तो ये हो गया फिफ्टीन। और वैसे ही ये भी चार ठो वन है तो इसको भी बदलेंगे डेसिमल में तो कितना हो जाएगा? फिफ्टीन हो जाएगा। दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा? दो सौ पच्चीस, टू ट्वेंटी फाइव। दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आया? टू ट्वेंटी फाइव। अब टू ट्वेंटी फाइव को हम लोग फिर बदल लेंगे बाइनरी फॉर्म में। तो बदल लेते हैं टू ट्वेंटी फाइव को बाइनरी फॉर्म में। ये देखिए टू ट्वेंटी फाइव को कैसे बदलेंगे, तो इसको लिख लेंगे बास, और यहाँ पे हो जाएगा वन ट्वेंटी एट। अब देखिए वन ट्वेंटी एट से और यहाँ पे हो जाएगा दो सौ छप्पन, two fifty six. Two fifty six से छोटा है वन ट्वेंटी फाइव, तो इसलिए हम लोग किसको वन करेंगे, वन ट्वेंटी एट को वन कर लेंगे। वन ट्वेंटी एट को वन कर लिए और उसमें और कितना जोड़ेंगे, सिक्सटी फोर, इसको भी ऐड कर लिए। उसमें और कितना जोड़ेंगे, बत्तीस, तो इसको भी ऐड कर लिए। बत्तीस में और कितना जोड़ेंगे, इतना। अब देखिए एक सौ अट्ठाईस प्लस चौंसठ और प्लस बत्तीस, इसमें और कितना जोड़ेंगे तो आपका दो सौ पच्चीस आ जाएगा। तो आपका हो गया है एक सौ अट्ठाईस, चौंसठ और बत्तीस, ये मिलके हो गया दो सौ चौबीस। तो दो सौ चौबीस में अगर हम वन जोड़ेंगे तो दो सौ पच्चीस हो जाएगा। तो बाकी को क्या कर लेंगे, बाकी को कर लेंगे जीरो। तो ये बदल गया आपका बाइनरी में, क्या आया, one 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 zero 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 one. यही मेरा आंसर पहले भी आया था। तो ये भी एक तरीका है जो बाइनरी में दिया हुआ है उसको बदल लीजिए डेसिमल फॉर्म में, फिर मल्टीप्लाई कर लीजिए और उसके बाद जो आंसर आए उसको फिर बाइनरी में बदल लीजिए, तो यही आपका हो जाएगा आंसर। ठीक है, इसका फाइनल आंसर हम लोग का कितना आया, दोनों मेथड से हम लोग देख लिए बना के। फाइनल आंसर हम लोग का आया वन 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 एक दो तीन चार ठो जीरो और उसके बाद से वन, ये आया हमारा इसका आंसर इस क्वेश्चन का। ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर आया मेरा ये। ठीक है, बाइनरी में ये किस फॉर्म में आया, बेस टू फॉर्म में। तो हम लोग दोनों मेथड से बना सकते हैं अगर हम लोग आ, लेकिन हाँ हम लोग को मल्टीप्लिकेशन आना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बिना मल्टीप्लिकेशन के कुछ कुछ क्वेश्चन नहीं बन पाएगा। जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, अच्छा क्वेश्चन लेते हैं एक और इस पे एग्जांपल। ये हो गया हम लोग का पेज नंबर फाइव, तो इसको नोट कर लीजिएगा। और एक और हम एग्जांपल लेते हैं, एक एग्जांपल और ले लेते हैं हम लोग मल्टीप्लिकेशन पे कि मल्टीप्लिकेशन ज़रूरी क्यों है। देखिए ये क्वेश्चन आया हुआ है किसी ईयर में इंजीनियरिंग सर्विस में, बोल रहा है कि इसको और इसको मल्टीप्लाई कीजिए।
कह रहा है कि मल्टीप्लाई करने पे जो आंसर आ रहा है, वो आ रहा है Y Y zero zero one zero one one zero zero one binary में। कह रहा है कि ये क्वेश्चन में कि आप निकालिए find X Y and Z, इसमें आपको मल्टीप्लिकेशन आना ज़रूरी है। तो पहले तो आपको ये बाइनरी में दिया हुआ है और ये आंसर भी बाइनरी में दिया हुआ है, ये आपको डेसिमल में दिया हुआ है, तो इसको बाइनरी में बदल लेंगे। तो यहाँ पे हम सब इसको सॉल्व करते हैं, अच्छे से देखिएगा इस क्वेश्चन को। One zero W one Z और फिफ्टीन को जब बाइनरी में बदलेंगे तो चार वन हो जाएगा, एक दो तीन चार। इसको हमको मल्टीप्लाई करना है, मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, one zero W one Z और एक नंबर छोड़ के फिर लिखेंगे तो हो जाएगा Z one W zero one और फिर इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, Z one W zero one और फिर एक बार और मल्टीप्लाई करेंगे वन से तो कितना हो जाएगा, Z one W zero one. अब इसको हमको ऐड कर देना है और कुछ नहीं करना है, क्या करना है, ऐड कर देना है। तो ऐड करेंगे तो यहाँ क्या होगा, जेड एज इट इज हो जाएगा जेड। और अब देखिए, अब एज इट इज जेड हो गया, मतलब सबसे लेफ्ट साइड में आंसर में क्या आना चाहिए, सबसे लेफ्ट साइड में आना चाहिए जेड, लेकिन यहाँ पे क्या दिया हुआ है, जेड की जगह पे यहाँ आंसर में क्या दिया हुआ है, वन। इसको कंपेयर करेंगे, यहाँ लिख देंगे बाई कंपेयरिंग, कंपेयर करेंगे तो क्या हो जाएगा, by comparing Z equal to मेरा हो जाएगा वन। जेड इक्वल टू कितना आ गया, वन आ गया। अब जेड जो वैल्यू है इसको किससे रिप्लेस कर देंगे, जेड को रिप्लेस कर दिए वन से। अब देखिए ये है one plus Z, one plus Z, one plus Z कितना हो जाएगा, वन प्लस जेड, तो ये कितना हो जाएगा, जेड को रिप्लेस कर देंगे किससे, वन से रिप्लेस कर देंगे तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा टेन। तो टेन के लिए यहाँ पे क्या लिख देंगे, यहाँ पे लिख देंगे टेन के लिए जीरो, और कैरी कितना आ गया, कैरी आ गया वन, कैरी कितना आ गया, कैरी आ गया हमारे पास वन, ठीक है। तो वन प्लस W plus one plus Z Z के जगह पे फिर क्या लिखेंगे? अब हर जगह जेड के जगह पे वन लिखेंगे, है ना? जेड मेरा वन मिल गया है तो यहाँ लिखेंगे वन। और ये जो सेकेंड डिजिट है, सेकेंड डिजिट है, उससे कंपेयर करके देखिए देखिए ये जो ज़ीरो है, इसको किससे कंपेयर करना है? आंसर में जो सेकेंड डिजिट दिया हुआ है, सेकेंड डिजिट क्या दिया हुआ है? ज़ीरो दिया हुआ है, तो इसको ज़ीरो से इक्वेट कर देंगे। किससे इक्वेट कर देंगे? ज़ीरो से। ये सारा मिलके क्या होना चाहिए? ज़ीरो होना चाहिए, ठीक है। सॉरी, यहाँ पे सेकेंड डिजिट तो मेरा ज़ीरो आ ही गया है। थर्ड डिजिट यहाँ पे, यहाँ पे जो नंबर आएगा आपका, ये क्या आना चाहिए? थर्ड डिजिट, थर्ड डिजिट आना चाहिए ज़ीरो। थर्ड डिजिट क्या आना चाहिए? ज़ीरो आना चाहिए। तो ये हो जाएगा, एक इक्वेशन मिल गया हमको इससे, ये हम लोग को इक्वेशन मिल गया। और अब क्या करेंगे हम लोग, तो तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, one plus one, one plus one कितना होता है? टेन। और टेन में वन जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा? टेन में वन जोड़िएगा तो हो जाएगा एलेवन। एलेवन मेरा आया। अब हम डब्लू का वैल्यू क्या लेंगे कि मेरा राइट साइड में ज़ीरो आ जाए। डब्लू का वैल्यू क्या लेंगे कि ज़ीरो आएगा, तो डब्लू का वैल्यू हमको लेना पड़ेगा वन, तभी ये पॉसिबल है। वन वन टेन ये आ जाएगा ज़ीरो, वन वन टेन ये आ जाएगा ज़ीरो। मतलब कि यहाँ पे हमको डब्लू का वैल्यू क्या लेना होगा, डब्लू का वैल्यू यहाँ से मेरा निकल के आ गया वन। डब्लू का वैल्यू क्या लेना पड़ेगा, डब्लू का वैल्यू लेना पड़ेगा वन। तो डब्लू बराबर भी हम लिख देंगे वन। कैसे हम लोग लिखे, तो यहाँ पे मेरा जब हम जोड़ रहे थे W plus one plus Z, W plus one plus Z, और एक कैरी मेरा आया था, कैरी कितना आया था, कैरी मेरा आया था वन, कैरी आया था, तो एक कैरी वाला वन हो गया। देखिए इसको हम ब्लैक कलर से दिखा रहे हैं, ये कैरी वाला वन हो गया, ये डब्लू हो गया, और ये वन हो गया, और ये जेड का वैल्यू है वन। तो ये सारा मिलके कितना आना चाहिए, ज़ीरो। क्यों ज़ीरो आना चाहिए, क्योंकि यहाँ देखिए आंसर में तीसरे नंबर पे क्या दिया हुआ है, तीसरे नंबर पे दिया हुआ है ज़ीरो, तो हमको ज़ीरो आना चाहिए। तो ज़ीरो कब आएगा, ये सबको जोड़ेंगे तो एलेवन आया। ज़ीरो तभी आएगा जब हम डब्लू का वैल्यू हम वन लेंगे, तभी ना एलेवन प्लस वन टेन हो जाएगा और यूनिट डिजिट क्या आएगा, ज़ीरो आएगा। मतलब कि हमको डब्लू का वैल्यू क्या लेना पड़ेगा, डब्लू का वैल्यू लेना पड़ेगा वन। तो डब्लू का वैल्यू हमारा क्या निकल के आ गया, निकल के आ गया वन। अब अगला देखेंगे तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, ज़ीरो। ठीक है, यहाँ पे हमारा आ गया ज़ीरो। और अगला हम अब करेंगे, इसको हम दिखा रहे हैं आपको ब्लू कलर से, देखिए ये वाला।
Zero plus W plus one plus Z. तो इसमें सबका वैल्यू नोन है हमको। हमारे पास कैरी अभी कितना बचा हुआ है? कैरी है मेरे पास टेन। कैरी कितना है? टेन। टेन में जोड़ेंगे डब्लू, मतलब टेन में जोड़ेंगे वन, तो ये आ जाएगा एलेवन। एलेवन में जोड़ेंगे वन, एलेवन में जोड़ेंगे वन, तो ये आ जाएगा हंड्रेड। और हंड्रेड में जोड़ेंगे, हंड्रेड में जोड़ेंगे वन, तो ये आ जाएगा वन जीरो वन। और वन जीरो वन में जोड़ेंगे वन, तो ये आ जाएगा one one zero. One one zero आएगा तो यहाँ पे हमारा आ जाएगा जीरो, और कैरी मेरे पास कितना आ जाएगा? कैरी आ जाएगा एलेवन। ठीक है, कैरी मेरे पास कितना आ गया? कैरी आ गया एलेवन। ठीक है, अब एलेवन में फिर जोड़ेंगे वन, तो एलेवन में वन जोड़ेंगे तो हो जाएगा हंड्रेड। हंड्रेड में जोड़ेंगे वन तो ये हो जाएगा one zero one. One zero one में जोड़ेंगे वन तो ये हो जाएगा वन वन जीरो, तो यहाँ पे लिख देंगे जीरो, कैरी आ गया एलेवन। एलेवन में जोड़ेंगे वन तो हंड्रेड, हंड्रेड में जोड़ेंगे वन तो हो जाएगा वन जीरो वन, तो यहाँ पे लिख देंगे वन, कैरी आ गया टेन। टेन में जोड़ेंगे वन तो ये हो जाएगा एलेवन। एलेवन का वन कैरी आ गया वन, और वन में जोड़ेंगे वन तो ये आ गया टेन। ये कितना आ गया? ये आ गया टेन। तो अब देखिए वाई से कंपेयर कर दीजिए, लाल पे लिख रहे हैं, देखिए वाई के जगह पे क्या आया है? वन आया है। यहाँ पे वाई दिया हुआ है, तो फाइनली मेरा वाई और क्या क्या हो गया? वाई बराबर हो गया वन। तो मेरा क्या आया? मेरा जेड का वैल्यू आया वन, मेरा डब्लू का वैल्यू आया वन और मेरा वाई का वैल्यू आया वन। तो तीनों का वैल्यू क्या आया? वन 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 आया। तो इस तरह के प्रॉब्लम में आपको काम पड़ेगा, मल्टीप्लिकेशन और एडिशन अच्छा से आना चाहिए। तो उम्मीद है कि ये क्वेश्चन समझ में आया होगा और इसको दोबारा भी आप लोग देख सकते हैं, अगर कोई दिक्कत होगा तो रिपीट करके देख सकते हैं। तो ये हो गया हम लोग का बाइनरी का मल्टीप्लिकेशन कंप्लीट। हम लोग बाइनरी का मल्टीप्लिकेशन कर लिए complete. Addition, subtraction and multiplication of binary number completed. तो उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आया होगा अच्छे से। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट। यहाँ पे हम लोग देखेंगे बाइनरी के बारे में तो जान गए, अब है addition and subtraction of octal octal number. हमको ऑक्टल नंबर का एडिशन और सब्ट्रैक्शन देखना है। ऑक्टल नंबर का एडिशन हम देखते हैं तो ऑक्टल में हम लोग पहले लिख लेते हैं। ऑक्टल में क्या होता है, वन प्लस वन जोड़ते हैं तो टू, वन प्लस टू जोड़ेंगे तो थ्री, वन प्लस थ्री जोड़ेंगे तो फोर, वन प्लस फोर जोड़ेंगे तो फाइव, सिक्स, वन प्लस सिक्स जोड़ेंगे तो सेवन, और वन प्लस सेवन जोड़ेंगे तब क्या होगा? वन प्लस सेवन जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा टेन। वन प्लस सेवन जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा? टेन। और one plus one plus seven जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा एलेवन। ये कैसे होता है ये हम आप लोगों को बताते हैं। जैसे मान लीजिए कि आप ऑक्टल का नंबर जोड़ रहे हैं, जैसे हम ये पहले नोट कर लीजिए, फिर एग्जाम्पल देके आप लोग को पूरा इसको क्लियर करते हैं। पहले इसको नोट कर लीजिए, इसको पूरा क्लियर करते हैं आप लोग को। देखिए एक एग्जाम्पल हम लेते हैं, एग्जाम्पल लिखिए, हमको क्या करना है, ऑक्टल का एडिशन करना है। तो ऑक्टल क्या होगा, जीरो से लेके सात के बीच में ऑक्टल नंबर होता है। अब इसको हमको ऐड करना है, ये दोनों नंबर किस फॉर्म में दिया हुआ है, ऑक्टल नंबर सिस्टम के फॉर्म में दिया हुआ है। दोनों को ऐड करना है, तो सात और सात को ऐड करेंगे, सेवन और सेवन को जब हम ऐड करेंगे तो ये कितना आएगा, ये आएगा फोर्टीन। लेकिन हमको किस सिस्टम में लिखना है, इसको ऑक्टल सिस्टम में लिखना है ना, तो ऑक्टल सिस्टम में लिखना है तो फोर्टीन को ऑक्टल सिस्टम में कैसे लिखेंगे, फोर्टीन को ऑक्टल सिस्टम में लिखने के लिए क्या करेंगे, फोर्टीन को एट से डिवाइड करेंगे तो ये कितना आएगा, एक बार में जाएगा, है ना। तो यहाँ लिख लेंगे वन, और यहाँ पे कैरी जो आएगा ये लिख, रिमाइंडर जो आएगा वो यहाँ पे लिखते हैं, तो रिमाइंडर कितना आएगा, सिक्स बचेगा, है ना। रिमाइंडर कितना बचेगा, सिक्स। तब फोर्टीन को हम ऑक्टल फॉर्म में लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, आप लोगों को बताए हैं कि नीचे से ऊपर लिखते हैं ऐसे, तो ये लिखेंगे वन सिक्स। ऑक्टल फॉर्म में फोर्टीन को क्या लिखेंगे, ऑक्टल ये दिया हुआ है आपको डेसिमल में, तो हमको लिखना होगा ऑक्टल में, तो ये कितना लिखेंगे इसको, इसको लिखेंगे सिक्सटीन, ठीक है, सिक्सटीन लिखेंगे। तो सात प्लस सात जोड़ेंगे तो चौदह आएगा डेसिमल में, लेकिन उसको ऑक्टल में बदलेंगे तो क्या आएगा, वन सिक्स आएगा, ठीक है। तो वन सिक्स के लिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, हो जाएगा सिक्स, और हाथ में कैरी कितना बचेगा, कैरी बचेगा वन, ठीक है। अब इसको देखिए, छः और पाँच ग्यारह, और उसमें वन जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, बारह। तो बारह को फिर बदल लीजिए किसमें, बारह को बदल लीजिए ऑक्टल में, तो बारह को ऑक्टल में बदलेंगे तो क्या हो जाएगा, एक बार में जाएगा, कैरी कितना बचेगा चार, तो ये कितना आएगा, वन फोर बचे आएगा ऑक्टल सिस्टम में। तो वन फोर के जगह पे यहाँ क्या लिखेंगे, फोर लिखेंगे, फिर इस बार कैरी कितना आएगा, कैरी आएगा वन, वन और ये प्लस वन दोनों मिलकर हो जाएगा टू, और ये हो जाएगा फाइव एंड टू मिलके सेवन। तो आंसर क्या हो गया, आंसर हो गया seven two four six. Octal system में नंबर को हम लोग ऐड किए, ठीक है।
तो ऑक्टल सिस्टम में क्या ध्यान रखना है? नंबर को ऐड करेंगे तो उसको फिर हम लोग डेसिमल से ऑक्टल में बदल लेंगे और तब उसका कैरी देखेंगे कितना आ रहा है। एक और एग्जाम्पल देते हैं तो पूरा क्लियर हो जाएगा। इसको नोट कर लेंगे हम लोग। एक और एग्जाम्पल देखते हैं हम लोग ऑक्टल सिस्टम में एडिशन का। Five seven seven four seven six five one six seven five six. इसको ऐड करना है ऑक्टल सिस्टम में। ऑक्टल सिस्टम में ऐड करना है तो इसको ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा सात चार बारह और छः अठारह, एटीन हो गया। तब एटीन को ऑक्टल में बदल लेंगे। एटीन को किसमें बदल लेना है भाई? ऑक्टल में बदल लेना है। ऑक्टल में बदलने के लिए क्या करेंगे? दो बार में जाएगा तो यहाँ पे लिखते हैं हम लोग कोसेंट, दो बार में जाएगा कैरी, ये रिमाइंडर कितना बचेगा वो यहाँ लिखते हैं, तो ये हो जाएगा सोलह सोलह और रिमाइंडर बच जाएगा टू। माने ऑक्टल में बदलेंगे तो कैसे लिखते हैं? नीचे से ऊपर, तो ये हो जाएगा टू टू, मतलब अठारह को डेसिमल से ऑक्टल में बदलेंगे तो कितना हो जाएगा? बाईस हो जाएगा। बाईस होगा तो हो जाएगा इकाई का अंक क्या है? टू, तो लिखेंगे टू और कैरी कितना आएगा? कैरी आएगा टू, तो यहाँ लिख दिए टू, कैरी कितना आया? टू। अब देखिए सात, सेवन प्लस सिक्स तेरह और सात बीस, और ये दो कैरी बाईस, ट्वेंटी टू। तो ट्वेंटी टू को फिर हम किसमें बदल लेंगे? फिर बदल लेंगे ऑक्टल में। तो ऑक्टल में बदलेंगे तो तीन दो बार में जाएगा और यहाँ कैरी कितना आएगा? सोलह, छः कैरी आएगा। तो इसको ऑक्टल में लिखेंगे तो कितना आ जाएगा? टू सिक्स। ऑक्टल में लिखेंगे तो कितना आएगा? टू सिक्स। तो टू सिक्स आएगा तो यूनिट डिजिट क्या है? सिक्स है, तो यहाँ लिख लेंगे सिक्स। और कैरी कितना बचा? कैरी बचा टू, तो ये टू बचा हमारा कैरी। अब फिर इसको जोड़िए नेक्स्ट, इसके अगला, तो ये हो गया सेवन और प्लस फाइव बारह, और बारह पाँच सत्रह, सेवेंटीन, और सेवेंटीन में कैरी जोड़िएगा तो उन्नीस हो जाएगा। उन्नीस को फिर किसमें बदल लेंगे? ऑक्टल में बदल लेंगे। तो ऑक्टल में बदलेंगे, दो बार में ले जाएंगे, सोलह होगा, कैरी कितना बचेगा? कैरी बचेगा तीन। इसको ऑक्टल में लिखेंगे तो क्या हो जाएगा? टू थ्री। ऑक्टल सिस्टम में टू थ्री। यूनिट डिजिट पे क्या है? थ्री है, तो यहाँ पे लिख लेंगे थ्री और यहाँ पे है टू, तो कैरी कितना हो जाएगा? टू हो जाएगा। कैरी कितना बचेगा? टू। अब इसको जोड़िए नेक्स्ट, पाँच प्लस एक छः, पाँच प्लस एक छः और छः बारह, और कैरी है दो, तो बारह दो चौदह। अब चौदह किस सिस्टम में है? चौदह जो मेरा है इसको हम लोग बदल लेंगे किस सिस्टम में? ऑक्टल सिस्टम में। तो ये हो जाएगा ये मेरा हो जाएगा, एक बार में जाएगा और यहाँ बचेगा छः, तो ये कितना हो जाएगा? वन सिक्स। तो यहाँ पे क्या लिख लेंगे, यहाँ लिख लेंगे वन सिक्स, ठीक है। तो ये हो गया मेरा फाइनल आंसर एडिशन करने के बाद। जो भी आएगा हम उसको डेसिमल में जोड़ के और उसको ऑक्टल में बदल लेंगे और उसके हिसाब से कैरी लेंगे उसमें फिर, ठीक है। तो ये आ गया हमारा one six three six two, ये आ गया हमारा आंसर। ऑक्टल सिस्टम में एडिशन का ये हमारा हो गया आंसर। एक और क्वेश्चन ले लेते हैं ऑक्टल सिस्टम का एडिशन का। यहाँ लिखिए five six seven two three five seven four. Octal system में है, इसको ऐड करना है। ये किस सिस्टम में है? ऑक्टल सिस्टम में है, ठीक है, इसको ऐड करना है। ये हो जाएगा फाइव, ये हो गया बारह, बारह को बदलेंगे किसमें? ऑक्टल में, तो ये हो जाएगा एक बार में जाएगा चार, तो ये आ जाएगा फोर्टीन, यूनिट डिजिट है फोर, तो यहाँ लिख देंगे फोर। कैरी कितना बचा? कैरी बचा ये वन, तो कैरी लिख लेंगे वन। अब ये हो जाएगा छः प्लस सात थर्टीन और एक कैरी फोर्टीन, फिर फोर्टीन को बदल लेंगे हम लोग ऑक्टल सिस्टम में, एक बार में जाएगा, कैरी कितना बचेगा? सिक्स, तो ये कितना आया? वन सिक्स, तो यूनिट डिजिट, यूनिट डिजिट हुआ सिक्स, कैरी कितना बचा? कैरी बचा वन, और ये फिर जोड़ेंगे तो पाँच चार नौ और एक दस, दस को फिर किसमें बदल लेंगे? ऑक्टल में बदलेंगे, तो ये हो जाएगा एक बार में जाएगा और ये बचेगा दो, तो ये कितना आ जाएगा? ये आ जाएगा बारह, किसमें? ऑक्टल में, तो ऑक्टल में ये हो गया बारह। तो आंसर क्या आया? One two six four five, ये आ गया आपका आंसर ऑक्टल सिस्टम में। अब हम लोग क्या करते हैं, ऑक्टल का सब्सट्रैक्ट, ये हम लोग का एडिशन था, ऑक्टल का एडिशन ये किस सिस्टम में दिया हुआ था? ऑक्टल सिस्टम में दिया हुआ था, और इसका हम लोग एडिशन कर किए तो कितना आया? ये आया, ऑक्टल सिस्टम ये दिया हुआ है, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, ऑक्टल सिस्टम में हम लोग सब्ट्रैक्शन देखेंगे, सब्ट्रैक्शन ऑफ ऑक्टल number, subtraction of octal number. Octal number का घटाव सीखेंगे हम लोग। तो एक एग्जांपल लेते हैं। यहाँ हो गया सेवन सिक्स फाइव और यहाँ हो गया सेवन फाइव टू। ये दिया हुआ है ऑक्टल सिस्टम में और ये दिया हुआ है ऑक्टल सिस्टम में और दोनों को क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। ठीक है, तो सब्ट्रैक्ट करेंगे ऑक्टल सिस्टम में तो क्या हो जाएगा, देखिए हम लोगों का पाँच में से सात माइनस नहीं हो पाएगा तो हमको लेना पड़ेगा एक कैरी, कैरी लेंगे तो ये पाँच है, ये कौन सा सिस्टम है, ऑक्टल सिस्टम है, तो इसमें कितना ऐड होगा, आठ ऐड होगा। एक कैरी लेंगे तो किसमें बदल जाएगा, ऑक्टल है तो आठ। जैसे डेसिमल में हम लोग एक कैरी लेते हैं तो टेन में बदल के ऐड होता है। जैसे डेसिमल में अगर दिया हुआ है, मान लीजिए दिया हुआ है बारह और ये दे दिया है ना, तो इससे एक कैरी लीजिएगा तो ये कितना हो जाता है, दो, तो ये हो जाता है बारह, बारह में से चार गया आठ। कहने का मतलब ये है कि इससे कैरी मांगते हैं वन, लेकिन जब इसमें ट्रांसफर होता है तो टेन होके ट्रांसफर होता है, तो ये बारह हो जाता है। ठीक वैसे ही ऑक्टल सिस्टम में हम लोग को जब पिछला एक कैरी देगा तो कितना बढ़ के जाएगा, वो बढ़ के जाएगा आठ। तो इससे जब छः से एक कैरी मांगेगा पाँच, फाइव कैरी जब मांगेगा छः से तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा तेरह, आठ पाँच तेरह, तेरह में से सात गया, थर्टीन में से सेवन को माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, सिक्स बचेगा। तो यहाँ लिख लिए सिक्स। अब ये एक कैरी दे चुका है तो इसके पास अब कितना है, पाँच है, तो पाँच में से पाँच जाएगा जीरो, और यहाँ सात है, सात में से दो जाएगा पाँच। तो आंसर क्या आ गया, ऑक्टल सिस्टम में आ गया, ऑक्टल सिस्टम में, ऑक्टल सिस्टम में मेरे पास आ गया five zero six, five zero six. ठीक है, इसको नोट कर लेंगे। एक और एग्जांपल ले लेते हैं हम, एक एग्जांपल और देख लीजिए। यहाँ दिया हुआ मान लीजिए two one zero zero five और यहाँ दिया हुआ है seven seven one seven one. चाहे यहाँ पे सिक्स ले लीजिए और यहाँ पे ले लीजिए वन। इसको हमको घटाना है, कौन सिस्टम में दिया हुआ है, ऑक्टल सिस्टम में दिया हुआ है, ठीक है। तो ऑक्टल सिस्टम ये नंबर दिया हुआ है, इसको सब्ट्रैक्ट करना है। तो फिर यहाँ पे पाँच है और यहाँ पे सात है, तो कैरी मांगेगा, तो पाँच कैरी मांगेगा पिछले से, ज़ीरो से कैरी मांगेगा कि हमको एक कैरी दो, ज़ीरो के पास नहीं है तो ज़ीरो अपने पहले वाले ज़ीरो से मांगेगा एक कैरी, तो उसके पास भी नहीं है तो वो अपने पहले वाले से मांगेगा वन कैरी। तब ये वाला जो ज़ीरो है बॉक्स में दिखा रहे हैं, ये हो जाएगा कितना, एट हो जाएगा, ठीक है। ये कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा। अब देखिए एट हो गया, तब ये क्या करेगा, अपने अगले ज़ीरो को ट्रांसफर कर देगा कैरी वन। तब ये अगला जो ज़ीरो है जो रेड बॉक्स से दिखा रहे हैं ये हो जाएगा एट, और पिछला ज़ीरो अब कितना हो जाएगा, एट में से वन कैरी दे दिया तो सेवन हो जाएगा। तो जो रेड कलर से ज़ीरो दिखाए हैं ये अब हो गया एट, और जो ब्लैक कलर से ज़ीरो बॉक्स में दिखाए हैं वो हो जाएगा सेवन। अब देखिए अब रेड कलर से जो बॉक्स वाला दिखाए हैं वो कैरी दे देगा फाइव को, फाइव को कितना देगा कैरी वन, तो फाइव अब कितना हो जाएगा, फाइव में वन कैरी जाएगा तो फाइव हो जाएगा थर्टीन, आठ जाएगा क्योंकि ऑक्टल सिस्टम में है तो ये हो जाएगा थर्टीन, थर्टीन में से सात गया तो बचेगा छः। और देखिए अब ज़ीरो जो था वो वन कैरी ट्रांसफर कर दिया, आठ था तो अभी हो जाएगा सात, सात में से सात गया ज़ीरो। इसके पिछले वाला जो ज़ीरो है जो ब्लैक कलर से बॉक्स में दिखाए हैं वो हो गया है सात, सात में से एक गया तो ये हो जाएगा छः। और उसके पहले जो वन था वो कैरी दे चुका है तो वहाँ बचा हुआ है ज़ीरो, और उसमें से घटाना है छः को, तो वो अपने पहले वाले से मांगेगा एक कैरी, किससे कैरी मांगेगा, तो ये कैरी मांगेगा टू से, टू से कैरी इसमें जाएगा तो ये ज़ीरो अब है तो ये हो जाएगा टू, ज़ीरो है तो सॉरी एट हो जाएगा, ये ज़ीरो है तब कितना हो जाएगा एट, एट में से छः गया तो ये हो जाएगा दो, और वन में से वन गया ज़ीरो, तो ये आंसर हो गया टू सिक्स ज़ीरो सिक्स। ये हो गया आपका ऑक्टल सिस्टम में। ऑक्टल सिस्टम में एक कैरी जाता है तो वो आठ बदल के अगला में ऐड होता है, और जो कैरी देता है वो वन कम हो जाता है। ये है ऑक्टल सिस्टम। जैसे बाकी सिस्टम में होता है डेसिमल सिस्टम में ऑक्टल भी वैसे ही काम कर रहा है, लेकिन डिफरेंस क्या है कि यहाँ पे डेसिमल में दस जाता था और यहाँ पे हमारा सिर्फ आठ जा रहा है। तो ऑक्टल का सब्ट्रैक्शन हमको उम्मीद है कि समझ में आ गया होगा। और मल्टीप्लिकेशन में भी सेम वही रूल अप्लाई होगा यहाँ पर भी। तो ऑक्टल का हम लोग का कंप्लीट हो गया। अब हम लोग आते हैं, अब हम लोग आते हैं हेक्साडेसिमल में, पेज इलेवन।
Addition and subtraction of hexadecimal hexadecimal number addition और मल्टीप्लिकेशन ऑफ हेक्साडेसिमल नंबर। तो हेक्साडेसिमल में हम लोग एडिशन देख लेते हैं। एक एग्जांपल लेते हैं, लिखा हुआ है F F A six five और यह है टू एट एफ ई। इसी का मान लीजिए आपको एडिशन करना है। ये किसमें दिया हुआ है? हेक्सा, हेक्सा फॉर्म में ये दिया हुआ है, हेक्साडेसिमल नंबर है। तो पाँच में दो ऐड करेंगे। हेक्साडेसिमल किसके किसके बीच में होता है? हेक्साडेसिमल होता है जीरो से लेके कहाँ तक? जीरो से लेके होता है जीरो टू एफ तक, मतलब जीरो से लेके फिफ्टीन तक होता है हेक्साडेसिमल नंबर। तो यहाँ पे हम लोग को फाइव प्लस टू ऐड करना है, तो ये हो जाएगा सेवन, और ये आठ और छः चौदह, तो चौदह को फिफ्टी, फोर्टीन को क्या बोलते हैं? फोर्टीन को बोलते हैं हम लोग, फोर्टीन को बोलते हैं ई, तो यहाँ पे हो जाएगा ई। और ए का मतलब होता है दस, ए का मतलब होता है दस और एफ का मतलब होता है पंद्रह, तो दस और पंद्रह जुटेगा तो कितना हो जाएगा? पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। लेकिन पच्चीस को हमको किसमें लिखना है? हेक्सा में लिखना है, तो पच्चीस को हेक्सा में बदल देते हैं। तो यहाँ पे सोलह से डिवाइड करेंगे तो ये वन बार में जाएगा और रिमाइंडर कितना बचेगा? रिमाइंडर बचेगा नाइन। तो इसको जब हम लोग लिखेंगे हेक्साडेसिमल फॉर्म में तो क्या हो जाएगा? वन नाइन। तो यूनिट डिजिट पे क्या है? नौ, तो यहाँ पे हो जाएगा नौ और कैरी कितना हो जाएगा? कैरी हो जाएगा वन, तो वन चला गया अगले में। अब देखिए ई और एफ, ई का मतलब होता है फोर्टीन और एफ का मतलब होता है फिफ्टीन। फोर्टीन और फिफ्टीन को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा? ट्वेंटी नाइन, और ट्वेंटी नाइन में वन, कैरी वन बचा हुआ था तो वन को जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा? थर्टी। अब थर्टी को बदल लेंगे हम लोग किसमें? थर्टी को बदल लेंगे हम लोग हेक्साडेसिमल फॉर्म में, तो ये हो जाएगा एक बार में जाएगा और यहाँ पे कितना बचेगा? पंद्रह बचेगा। तो यहाँ पे लिख लेंगे वन एंड पंद्रह, तो वन के लिए वन, पंद्रह के लिए एफ, तो क्या हो जाएगा? वन एफ। तो ये हो गया वन एफ। ये हो गया हमारा एडिशन हेक्साडेसिमल नंबर का। ये हमारा हो गया एडिशन हेक्साडेसिमल नंबर का। इसमें भी ऐड कर लेंगे और जब आपका पंद्रह से ज़्यादा कोई नंबर जाएगा तो उसको फिर हम लोग डेसिमल से हेक्साडेसिमल में बदल के तब लिखेंगे, ठीक है। तो उम्मीद है कि आप लोगों को एडिशन समझ में आ गया। अब एक सब्ट्रैक्शन देख लेते हैं, हेक्साडेसिमल नंबर का सब्ट्रैक्शन।
हेक्साडेसिमल नंबर का सब्ट्रैक्शन देख लेते हैं हम लोग। चलिए, एक हेक्साडेसिमल नंबर लिखते हैं हम यहाँ पे। ये हो गया आपको ई एफ फाइव नाइन और यहाँ पे है एफ ई वन टू। इसको हमको क्या करना है? सब्ट्रैक्ट करना है। Subtract hexadecimal number, hexadecimal number, hexadecimal number को क्या करना है? सब्ट्रैक्ट करना है, घटाना है। तो देखिए नाइन में से एफ नहीं जाएगा क्योंकि नाइन छोटा है, एफ बड़ा है। तो नाइन में से जब एफ नहीं जाएगा तो वो अपने पिछले वाले से मांगेगा कैरी, भैया हमको दो एक कैरी। तो वो कैरी देगा। तो हेक्साडेसिमल सिस्टम में जो कैरी ट्रांसफर होता है वो सिक्सटीन जाता है। तो पहले से यह है नौ और इसमें मिल गया सिक्सटीन, तब ये कितना हो गया? ये हो गया ट्वेंटी फाइव। और ट्वेंटी फाइव में से कितना माइनस करना है? एफ, एफ का मतलब पंद्रह। तो ट्वेंटी फाइव में से एफ माइनस कीजिएगा तो आएगा टेन, टेन को बदलिएगा हेक्साडेसिमल में तो आएगा ए। तो यहाँ पे क्या आ गया घटाने के बाद? घटाने के बाद आ गया ए। अब ये था पाँच, तो ये वन कैरी ट्रांसफर कर दिया तभी ये बन गया चार, चार बच गया। और ये है ई, ई का मतलब होता है, ई का मतलब होता है फोर्टीन, तो फोर्टीन है और यहाँ है फोर, तो फोर में से फोर्टीन नहीं घटेगा तो ये मांगेगा भैया हमको एक कैरी दो, तो फोर्टीन पहले से है और उसमें कैरी आएगा सोलह, तो ये हो जाएगा बीस। अब बीस में से कितना जाएगा? ई जाएगा। बीस में से कितना जाएगा? ई, ई का मतलब चौदह, तो क्या बचेगा? बचेगा सिक्स, तो ये हो गया सिक्स। अब ये एफ था, एफ का मतलब पंद्रह था, पंद्रह में से एक जाएगा चौदह, चौदह का मतलब ई, और यहाँ पे है ई, ई का मतलब होता है चौदह, चौदह में से दो गया तो होगा बारह, और बारह को जब लिखेंगे तो क्या हो जाएगा? ए का मतलब दस, बी का मतलब ग्यारह, सी का मतलब बारह, तो ये हो जाएगा चौदह में से दो गया बारह, मतलब यहाँ पे हो जाएगा सी। तो फाइनल आंसर क्या आ गया? सी ई सिक्स ए। ये आ गया हेक्साडेसिमल का सब्ट्रैक्शन। हमको उम्मीद है कि सब्ट्रैक्शन भी आपको समझ में आ गया होगा। ये क्लास जो पूरा अच्छा से देखेगा उसका एडिशन सब्ट्रैक्शन जितना ये सब प्रॉब्लम है वो हो जाएगा सॉर्ट आउट, सॉल्व हो जाएगा आपका ये सब प्रॉब्लम। अब आपको हेक्साडेसिमल, बाइनरी ये सब किसी भी नंबर का एडिशन सब्ट्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन में कोई भी दिक्कत नहीं आएगा।
तो उम्मीद करते हैं आपको ये क्लियर हो गया होगा। बाइनरी का एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, ऑक्टा का एडिशन, सब्ट्रैक्शन, सब कुछ क्लियर हो गया होगा। हेक्सा का एडिशन, सब्ट्रैक्शन, और ये जरूरी है। शॉर्टकट मेथड ये है कि अगर हेक्सा में दिया है तो उसको डेसिमल में बदल के मल्टीप्लाई कर लीजिए और फिर उसको हेक्सा में बदल लीजिए। लेकिन आपको दोनों मेथड आना चाहिए। शॉर्टकट मेथड भी पहले हम बता चुके हैं, वीडियो को सही से देखिएगा तो समझ में आ जाएगा, और आपको हम जनरल मेथड भी बता दिए। तो ये हम लोग का कंप्लीट हो गया arithmetic operation of number system, arithmetic operation of number system completed. अब अगला हेडिंग दीजिएगा न्यू टॉपिक। ये हमारा न्यू टॉपिक है जिसका नाम है कंप्लीमेंट। कंप्लीमेंट इसमें आप लोगों को मास्टर बना देंगे अभी थोड़ी देर में हम, इसका सारा कष्ट आपका हो जाएगा खत्म। देखिए कंप्लीमेंट, कंप्लीमेंट जो होता है वो दो तरह का होता है। कोई भी नंबर सिस्टम अगर हम लोग लेंगे तो उसका दो तरह का कंप्लीमेंट हम लोग निकाल सकते हैं। क्या क्या होता है? If, if a number have base और रेडिक्स और radix R, R, then there are, there are two types of complement, two types of complement, two type of complement can be find out, can be find. तो दो तरह का कंप्लीमेंट हम लोग निकाल सकते हैं। पहला, अगर आपका बेस आर है तो निकाल सकते हैं आर कंप्लीमेंट, आर एस कंप्लीमेंट, और दूसरा है, या पहला हम लोग लिख देते हैं R minus one complement, R minus one, R minus one complement, और दूसरा है R's complement, R's complement, R minus one S complement और आर कंप्लीमेंट। दो तरह का कंप्लीमेंट हम लोग किसी भी नंबर का निकाल सकते हैं जिसका बेस हमको दिया हुआ है कि ये इसका बेस जो है ये है। तो पहले हम लोग इसमें लिखते हैं आर माइनस वन कंप्लीमेंट। तो पहला हम लोग सिस्टम लेते हैं कौन सा, हम लोग सबसे पहले निकाल लेते हैं बाइनरी का। जैसे एग्जाम्पल लिख लेते हैं, बाइनरी सिस्टम है, बाइनरी नंबर system. तो इसका क्या निकाल सकते हैं? इसका निकाल सकते हैं वंस कंप्लीमेंट, वंस कंप्लीमेंट और two S complement. R minus one S complement. R का वैल्यू कितना होता है बाइनरी के लिए? बाइनरी का वैल्यू होता है आर का वैल्यू टू। रेडिक्स कितना होता है बाइनरी के लिए? टू। तो उसका क्या क्या निकाल सकते हैं? आर माइनस वन मतलब are two minus one, one हो गया, तो वंस कंप्लीमेंट और आर्स कंप्लीमेंट, आर्स के जगह पे क्या हो जाएगा? टू एस कंप्लीमेंट। मतलब कि हम लोग बाइनरी नंबर का आर्स कंप्लीमेंट निकाल सकते हैं, वन एस कंप्लीमेंट निकाल सकते हैं और टू एस कंप्लीमेंट निकाल सकते हैं। ऐसे ही और एग्जाम्पल हम लोग लिख सकते हैं। अगर ऑक्टल नंबर दिया हुआ है तो इसका हम लोग क्या निकाल सकते हैं? ऑक्टल नंबर का आर कितना होता है? आर होता है आठ, ऑक्टल का आर होता है एट, तो इसका हम लोग निकाल सकते हैं सेवेंस कंप्लीमेंट और एट्स कंप्लीमेंट, है ना। वैसे ही अगर हम लोगों को दिया हुआ है डेसिमल नंबर, तो डेसिमल का क्या निकाल सकते हैं? नाइन्थ कंप्लीमेंट और क्या निकाल सकते हैं? टेंथ कंप्लीमेंट। वैसे ही अगर दिया हुआ है हेक्सा डेसिमल नंबर, हेक्सा डेसिमल, तो इसका क्या निकाल सकते हैं? इसका बेस कितना होता है? इसका बेस होता है सिक्सटीन, तो इसका निकलेगा हम लोग का एफ्स कंप्लीमेंट और सिक्सटीन्थ कंप्लीमेंट, सिक्सटीन्थ कंप्लीमेंट ये हम लोग निकाल सकते हैं। हेक्सा डेसिमल नंबर का इसका बेस टेन होता है, तो इसलिए नाइन्थ कंप्लीमेंट और टेंथ कंप्लीमेंट। तो ये हो गया हम लोग का कंप्लीमेंट। इतना तरह कंप्लीमेंट हम लोग निकाल सकते हैं। निकालते कैसे हैं वो आपको हम अब बता रहे हैं, ठीक है, इसको नोट कर लीजिएगा। तो पहले हम लोग बाइनरी से ही शुरू करते हैं। एक लाइन इसमें लिख लेंगे हम लोग। पहले हम लोग निकालते हैं R minus one complement in general. R minus one complement हम लोग निकालते हैं। तो इन जनरल हम लोग एक जनरल रूल इसके लिए लिख लेंगे कि R S minus one complement किसी का भी निकालना है तो क्या करना होगा, टू डिटरमाइन या to find, to find R minus one S complement, R minus one S complement, R minus one N one S complement comma subtract subtract given number, given subtract given number, subtract given number from given number from maximum maximum possible number in in given in given base of same number of digit. इसको क्लियर करेंगे अभी। देखिए, किसी का भी आपका आर एस कम्प्लीमेंट निकालना है तो आपको क्या करना है कि उस, उस नंबर सिस्टम से जो सबसे बड़ा नंबर बनेगा उसमें से सब्ट्रैक्ट कर देना है गिवन नंबर को। जैसे एक एग्जांपल देंगे तो पूरा क्लियर हो जाएगा आप लोगों को। देखिए एग्जांपल जैसे दिया हुआ है, find one S complement, find one S complement of, shortcut भी बताएंगे, बहुत जल्दी बना लीजिएगा, आप लोग को थोड़ा भी टाइम नहीं लगेगा। पहले ये जनरल मेथड सीख लेते हैं, फिर शॉर्टकट बताएंगे। कह रहा है कि इसका वन एस कॉम्प्लीमेंट निकालिए, तो वन एस कॉम्प्लीमेंट अभी बताया आप लोग कैसे निकालते हैं हम लोग। वन एस कॉम्प्लीमेंट निकालने के लिए क्या करना है, ये कितना डिजिट का नंबर है देखेंगे, एक दो तीन चार पाँच, पाँच डिजिट का नंबर है। और ये नंबर क्या है, वन एस कॉम्प्लीमेंट और टू एस कॉम्प्लीमेंट किसका निकालते हैं, बाइनरी नंबर का निकालते हैं, क्योंकि हम पहले ही बता चुके हैं कि वन एस कॉम्प्लीमेंट और टू एस कॉम्प्लीमेंट बाइनरी का निकालते हैं, nine S complement, ten S complement decimal का निकालते हैं, तो पहले ही बता चुके हैं ये बात। तो यहाँ कह रहा है वन एस कॉम्प्लीमेंट निकाले, मतलब ये नंबर कौन सा है, बाइनरी है। तो बाइनरी नंबर का वन एस कॉम्प्लीमेंट निकालना है तो क्या करना है, कितना डिजिट दिया हुआ है, एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच डिजिट का सबसे बड़ा नंबर जो बनेगा बाइनरी में वो क्या बनेगा, पाँच ठो वन कर देंगे, दो तीन चार पाँच, क्योंकि बाइनरी में जो हाईएस्ट डिजिट होता है वो होता है वन, वन हाईएस्ट डिजिट होता है। तो हमको क्या करना है, मैक्सिमम पॉसिबल नंबर, जितना बड़ा से बड़ा नंबर बन जाए, तो बड़ा से बड़ा क्या बनेगा, वन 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 वन, पाँच डिजिट का सबसे बड़ा बाइनरी नंबर बन गया।
और इसमें से क्या करना है, गिवन नंबर को सब्ट्रैक्ट कर देना है। तो गिवन नंबर मेरा ये वाला है तो इसको सब्ट्रैक्ट कर देना है, तो इसको सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। ये हो गया zero one one zero one, इसको क्या करना है, सब्ट्रैक्ट कर देना है। तो सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा, वन में से जीरो गया वन, और ये जीरो और ये जीरो और ये वन और ये जीरो, तो ये आ गया आपको वन एस कम्प्लीमेंट। मतलब क्या हो गया, one S complement complement of one zero one one zero is क्या है, zero one zero zero one. ये आया आपका आंसर, ये आया आपका आंसर। ठीक है, ये समझ में आ गया होगा उम्मीद है। अब शॉर्टकट कितना इजी है देखिए, शॉर्टकट बहुत ही इजी है। करना क्या है, जो भी आपका क्वेश्चन में नंबर दिया हुआ है अगर उसका वन एस कम्प्लीमेंट पूछ रहा है, ध्यान रखना है क्या पूछ रहा है, वन एस कम्प्लीमेंट, तो क्या करना है, नंबर को चेंज कर देना है। जीरो बदल जाएगा वन में और वन बदल जाएगा जीरो में। जहां जहां जीरो दिया है वहां क्या लिख दीजिए, वन लिख दीजिए, और जहां जहां वन दिया है वहां वहां जीरो लिख दीजिए। तो इसको बदल के देखिए, जो जीरो दिया है उसको क्या कर दिए, वन कर दिए, फिर अगला क्या है, वन है तो इसको जीरो कर दिए, फिर अगला वन है तो जीरो कर दिए, फिर जीरो है तो वन कर दिए, और फिर वन है तो जीरो कर दिए। तो देखिए ये आया आपका शॉर्टकट से। करना क्या है, जो भी आपका नंबर दिया हुआ है उसको, उसका जीरो को वन में बदल दीजिए और वन को जीरो में बदल दीजिए। कब, जब आपका वन एस कम्प्लीमेंट पूछे तब। टू एस कम्प्लीमेंट में वो काम नहीं करना है, टू एस कम्प्लीमेंट में अलग करना है, वो बताएंगे। वन एस कम्प्लीमेंट निकालने का सबसे आसान तरीका है, जो भी आपका क्वेश्चन दिया हुआ है उसमें जीरो को वन से रिप्लेस कर दीजिए और वन को जीरो से रिप्लेस कर दीजिए, तो आपका आ जाएगा वन एस कम्प्लीमेंट। देखिए आगे आंसर, वही आंसर हमारा इतना मेथड से बनाने के बाद भी आया जनरल मेथड से, और ये हो गया शॉर्टकट मेथड, ये हो गया shortcut method one S complement निकालने का। अब हम लोग आते हैं टू एस कम, अब वन एस कम्प्लीमेंट पढ़ लेते हैं दूसरे नंबर का। ये तो हम लोग पढ़े बाइनरी का, ये हम लोग बाइनरी का देखें। अगला हम लोग एग्जाम्पल देखते हैं दूसरे फॉर्म का। अब हम लोग निकालते हैं find seven S complement, find seven S complement of two six five seven. इसका आपको सेवन एस कम्प्लीमेंट निकालना है। देखिए बहुत ईजी है, बता रहे हैं आपको भी क्लियर हो जाएगा। क्या बताए हैं कि जिस बेस का नंबर है उसका सबसे बड़ा नंबर लिखेंगे। यहाँ पे डिजिट का संख्या कितना है, चार ठो डिजिट है, एक दो तीन चार, चार डिजिट है। तो चार डिजिट का ऑक्टल में सबसे बड़ा नंबर क्या बनेगा, ऑक्टल जो होता है उसका हाईएस्ट नंबर होता है सेवन। ऑक्टल सिस्टम का हाईएस्ट नंबर होता है सेवन, हाईएस्ट नंबर क्या होता है सेवन। तो चार ठो सेवन लिख लेंगे, एक दो तीन चार, और इसमें से किसको, इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो सब्ट्रैक्ट कर देते हैं।
सेवन फाइव सिक्स टू को घटा देंगे तो घटाएँगे तो कितना जाएगा? ज़ीरो, और ये हो जाएगा टू, और ये हो जाएगा वन, और ये हो जाएगा फाइव। यही हो गया आपका कौन सा? सेवन एस कॉम्प्लीमेंट। ये क्या हो गया? सेवन एस कॉम्प्लीमेंट। ठीक है, सेवन एस कॉम्प्लीमेंट समझ में आ गया। अब यहाँ पे एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। Example, find find nine S complement of nine S complement of five six eight nine. कह रहा है कि इसका नाइन एस कॉम्प्लीमेंट निकालिए। तो नाइन एस का मतलब क्या हुआ कि ये डेसिमल सिस्टम का बात हो रहा है, तो डेसिमल सिस्टम का चार डिजिट का सबसे बड़ा नंबर कौन बनेगा? क्योंकि चार डिजिट क्वेश्चन में दिया हुआ है, तो चार डिजिट का सबसे बड़ा नंबर बना लेंगे। तो ये हो गया एक दो तीन चार, और इसमें से गिवन नंबर को सब्सट्रैक्ट कर देंगे। गिवन नंबर क्या है? फाइव सिक्स एट नाइन। तो ये क्या आ जाएगा? जीरो वन थ्री फोर। ये आ गया आपका, यही हो गया आपका कौन सा कॉम्प्लीमेंट? नाइन एस कॉम्प्लीमेंट। किसका? गिवन नंबर का नाइन एस कॉम्प्लीमेंट हो गया फोर थ्री वन जीरो। एक और एग्जांपल ले लेते हैं last, R minus one S complement का। Find find F's complement, find F's complement of two E one seven five. कह रहा है कि इसका कौन सा कॉम्प्लीमेंट निकालिए? एफ एस कॉम्प्लीमेंट निकालिए। तो एफ एस कॉम्प्लीमेंट कैसे निकालते हैं? तो ये है हमारा हेक्साडेसिमल नंबर। हेक्साडेसिमल नंबर का सबसे बड़ा अंक क्या होता है? एफ होता है। एफ क्या होता है? सबसे बड़ा डिजिट होता है। तो ये कितना डिजिट का संख्या दिया हुआ देखिए, एक दो तीन चार पाँच, पाँच ठो डिजिट का संख्या है। तो पांच डिजिट का सबसे जो बड़ा नंबर बनेगा हेक्साडेसिमल में पांच ठो एफ लिख लेंगे और इसमें से गिवन नंबर को माइनस कर देंगे। गिवन नंबर को क्या करेंगे? घटा देंगे। अब देखिए एफ का मतलब होता है पंद्रह, पंद्रह में से पाँच गया दस, दस को बदलेंगे हेक्सा में तो क्या बचेगा? दस हो जाएगा। दस को ए लिखते हैं और यहाँ बचा, यहाँ एफ है, एफ का मतलब होता है पंद्रह, पंद्रह में से सात गया तो होगा आठ।
पंद्रह में से सात किया तो कितना हो जाएगा? आठ। तो आठ को लिख लेंगे एट, और यहाँ पंद्रह है, पंद्रह में से एक गया, पंद्रह में से एक गया हो जाएगा चौदह, तो चौदह को लिखेंगे ई। उसके बाद से एफ में से ई गया, एफ का मतलब होता है पंद्रह, ई का मतलब होता है चौदह, तो बचेगा वन। क्या बचेगा? बचेगा वन। और यहाँ पे है एफ, एफ का मतलब होता है पंद्रह, पंद्रह में से दो गया तो बचेगा तेरह, तेरह का लिख लेंगे A B C D, D हो जाएगा, है ना। ये हो गया डी। तो आंसर कितना आ गया आपका? आंसर आ गया D one E eight A. ये हो गया आपका एफ एस कॉम्प्लीमेंट, किसका? Two E one seven five का। जो भी नंबर दिया रहेगा उसका हम लोग हाईएस्ट नंबर लिखेंगे, उसमें से गिवन नंबर को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो ये निकल जाएगा आर माइनस वन कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। और आपको बाइनरी के लिए तो हम शॉर्टकट ऑलरेडी बता दिए हैं आप लोगों को कि बाइनरी में शॉर्टकट कैसे यूज करते हैं। तो ये हम लोग का हो गया R minus one S complement. अब हम लोग सीखेंगे आर्स कॉम्प्लीमेंट। अब हम लोग का है आर्स कॉम्प्लीमेंट कैसे निकालते हैं। तो इसमें हम लोग क्या करते हैं, इसमें हम लोग को निकालने का जो रूल है वो क्या है, find R minus one complement complement and add one and add one. R minus one complement निकाल के उसमें वन ऐड कर देंगे तो आपको मिल जाएगा आर्स कॉम्प्लीमेंट। जैसे एग्जाम्पल दे रहे हैं आप लोगों को, जैसे दिया हुआ है find, find two S complement, R complement का two S complement complement of one one zero one one zero zero. इसका आपको क्या निकालना है, इसका निकालना है टू एस कॉम्प्लीमेंट। अभी मेथड क्या बताए, मेथड बताए आपको कि पहले इसका निकाल लीजिए वन एस कॉम्प्लीमेंट। पहले क्या कीजिए, वन एस कॉम्प्लीमेंट निकाल लीजिए। तो वन एस कॉम्प्लीमेंट निकालने का शॉर्टकट मेथड बताए हैं, उससे भी आप लोग निकाल सकते हैं। या इसमें डिजिट कितना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो सेवन डिजिट का सबसे बड़ा नंबर हो जाएगा एक दो तीन चार पाँच छः सात। इसमें से गिवन नंबर को माइनस कर देंगे, गिवन नंबर जो दिया हुआ है क्वेश्चन में तो ये मेरा हो जाएगा कौन सा? ये हो जाएगा वंस कंप्लीमेंट। क्या हम निकाल रहे हैं? वंस कंप्लीमेंट निकाल रहे हैं। वंस कंप्लीमेंट निकालेंगे तो ये हो जाएगा वन, ये हो जाएगा वन, ये हो जाएगा ज़ीरो ज़ीरो वन और ये हो जाएगा ज़ीरो ज़ीरो। वंस कंप्लीमेंट निकल गया। अब वंस कंप्लीमेंट जब निकल गया तो इसमें क्या ऐड करेंगे? वन ऐड करेंगे। तो ये हमको क्या मिल जाएगा? ये हमको मिल जाएगा two S complement for two S complement. Two S complement के लिए क्या करना है? वंस कंप्लीमेंट निकाल के उसमें वन ऐड कर देना है। शॉर्टकट अभी बताएँगे, इसलिए थोड़ा सा धैर्य रखिए। तो ये हो जाएगा टेन और ये हो जाएगा टेन, ये हो जाएगा वन, ये हो जाएगा ज़ीरो, वन, ज़ीरो ज़ीरो। ये आपका हो गया टू एस कंप्लीमेंट, ये हो गया आपका फाइनल आंसर, ठीक है। अब देखिए शॉर्टकट, शॉर्टकट कैसे बनाएँगे? तो शॉर्टकट देखिए कैसे, कितना आराम से बन जाएगा। शॉर्टकट दो तरह से बना सकते हैं। पहले तो इसका डायरेक्ट वंस कंप्लीमेंट निकाल दीजिए, बताए हैं ज़ीरो को वन में कन्वर्ट करना है और वन को ज़ीरो में कन्वर्ट करना है वंस कंप्लीमेंट निकालने के लिए। तो वंस कंप्लीमेंट डायरेक्ट निकालिए, ये हो जाएगा one one zero zero one zero zero. ये डायरेक्ट वंस कंप्लीमेंट निकल गया और इसमें वन ऐड कर दीजिए। वन ऐड कर दीजिएगा तो ये आ जाएगा ten carry one, ten carry one, one zero one zero zero. ये हो गया शॉर्टकट। इससे भी ज़्यादा छोटा मेथड एक मेरे पास है जो कि आपको बताने जा रहे हैं। पहले इसको अच्छा से समझ गए। अब देखिए सबसे ईजीएस्ट मेथड क्या है। आपको निकालना है किसका, तो आपको निकालना है इसका वंस कंप्लीमेंट। नंबर दिया हुआ है one one zero one one zero zero. आपको क्या करना है, राइट से चलना है, राइट से चलना शुरू करना है और जब तक वन नहीं मिले तब तक एज इट इज उसको लिखते जाना है। जब तक वन नहीं मिले तब तक उसको क्या करना है, एज इट इज लिखते जाना है, ठीक है। तो इसको एज इट इज लिख देंगे तो ये हो जाएगा ज़ीरो ज़ीरो वन, जहाँ तक वन है वहाँ तक। अब जैसे कि आपको और पहले ही वन मिल गया था तो वहाँ तक एज इट इज लिखते। अब यहाँ हमको तीसरा नंबर पे वन मिल रहा है तो तीसरा नंबर तक एज इट इज लिखेंगे। आ, इसके आगे का जो हमारा रास्ता होगा इसमें क्या करना है, इसमें हम लोगों को कंप्लीमेंट लिख के लिख देना है, मतलब ज़ीरो को वन में बदल के और वन को ज़ीरो में बदल के। तो वन के लिए क्या हो जाएगा, अब देखिए आगे क्या मिला हमको, वन मिला, तो इस वन को वन, अब वन नहीं लिखेंगे, अब इसको क्या लिखेंगे, ज़ीरो लिखेंगे। और ये क्या है, ये वन है तो इसको अब क्या लिखेंगे, इसको वन लिखेंगे। और ये क्या है, वन है तो इसको क्या लिखेंगे, ज़ीरो। और ये क्या है, वन है तो इसको क्या लिखेंगे, ज़ीरो। मतलब कि हम लोग चलते रहेंगे और जब तक वन मिलेगा तब तक एज इट इज उतार देंगे, ये एज इट इज उतार दिए और उसके आगे कंप्लीमेंट लेके लिख देंगे। तो ये सीधे डायरेक्टली क्या निकल जाएगा इस शॉर्टकट मेथड से, इस साइड सीधे निकल जाएगा टू एस कंप्लीमेंट। जो गिवन नंबर है वहाँ से सीधे आपको आंसर आ जाएगा टू एस कंप्लीमेंट ये करने से।
एक और एग्जाम्पल लेते हैं तो आप लोगों को थोड़ा क्लियर और हो जाएगा अच्छा से। इसको इरेज कर देते हैं। Find two S complement of zero one zero zero zero. इसका कह रहा है कि निकालिए टू एस कम्प्लीमेंट, चाहे यहाँ वन ले लीजिए, इसका टू एस कम्प्लीमेंट निकालना है। तो इसको सॉल्व करते हैं शॉर्टकट मेथड से, जो अभी आप लोगों को बताए। शॉर्टकट मेथड से क्या बताए कि लेफ्ट से चलना शुरू, राइट से चलना शुरू करना है, जहां तक वन मिले उसको एज इट इज लिख देना है। तो वन यहाँ मिला तो यहाँ एज इट इज लिख देंगे। अब इसके बाद का रास्ता क्या होगा, इसके बाद का जो हमारा रास्ता होगा अब वो कंप्लीमेंट लेके लिखते जाएंगे। जब वन मिल गया तो वन के आगे जो भी नंबर होगा, डिजिट होगा, उसको कंप्लीमेंट लेके लिखते जाएंगे। तो क्या लिखेंगे, जीरो के लिए वन, फिर जीरो के लिए वन, फिर जीरो के लिए वन, फिर जी वन के लिए जीरो, फिर जीरो के लिए वन और फिर वन के लिए जीरो। तो ये आपका क्या आ गया, सीधे आ गया टू एस कम्प्लीमेंट, किसका, गिवन नंबर का। ये हो गया आपका आंसर। लॉन्ग मेथड से भी बना सकते हैं और ये हो गया शॉर्टकट मेथड। एक और एग्जांपल देख लीजिए, जैसे मान लीजिए आपको दिया है one one zero one zero one zero zero ऐसे दिया हुआ है। तो आपको क्या करना है, आपको चलना है राइट से, कह रहा है कि इसका टू एस कम्प्लीमेंट निकालिए। तो क्या करना है, राइट से इसे चलना है, जब तक वन नहीं मिले एज इट इज छापते जाना है। तो देखिए हमको वन कहाँ पे मिल रहा है, यहाँ पे वन मिल रहा है, तो इसको एज इट इज छाप देंगे, नीचे उतार देंगे, वन जीरो जीरो जीरो, तीन ठो एक चार ठो जीरो, ठीक है। अब इसके आगे का रास्ता में क्या होगा, वन तो मिल गया, तो अब इसके आगे का कंप्लीमेंट लेके लिख देंगे। इसके आगे के रास्ता में जो भी होगा डिजिट उसको कंप्लीमेंट लेके लिखेंगे। यहाँ तक एज इट इज उतार देंगे। अब यहाँ मिल गया वन, तो इसके आगे कंप्लीमेंट लेके लिख देंगे। तो देखिए ये जीरो है तो जीरो का कंप्लीमेंट लेके लिखेंगे तो ये हो जाएगा वन, और ये वन है तो इसका कंप्लीमेंट जीरो। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर। अब इसको लॉन्ग मेथड से बना के चेक कर लीजिएगा, यही आएगा। टू एस कंप्लीमेंट हम लोग डायरेक्टली निकाल देंगे इस मेथड से। ये समझ में आ गया। अब हम लोग लिखते हैं next, find Find sixteen complement of E F zero one. कह रहा है कि इसका सिक्सटीन कम्प्लीमेंट निकालिए, आर एस कम्प्लीमेंट निकालने बोल रहा है। तो क्या करेंगे, बताए हैं कि जो भी नंबर दिया हुआ है उसका पहले क्या निकालिए, आर माइनस वन कम्प्लीमेंट निकालिए। उसके लिए क्या करना होता है, उतना डिजिट का सबसे बड़ा नंबर लिखना रहता है, उसमें से गिवन नंबर को घटाना रहता है, तो घटा देंगे, ये क्या निकलेगा हमारा, एफ एस कम्प्लीमेंट निकलेगा, एफ एस कम्प्लीमेंट है ना, ये घटा देंगे तो ये हो जाएगा पंद्रह में से एक या चौदह, उसके लिए लिख देंगे ई, और ये हो जाएगा एफ, और ये हो जाएगा जीरो, और ये हो जाएगा वन। ये निकल गया हमारा एफ एस कम्प्लीमेंट। और इसमें अब क्या करेंगे, फॉर सिक्सटीन्थ कम्प्लीमेंट क्या करेंगे, सिक्सटीन कम्प्लीमेंट क्या करेंगे, जो आपका आया है इसमें वन ऐड कर देंगे, तो वन ऐड कर दीजिए तो ये आ जाएगा एफ, और ये आ जाएगा एफ, और ये आ जाएगा जीरो, और ये आ जाएगा वन। ये क्या हो गया, ये हो गया आपका सिक्सटीन कम्प्लीमेंट, ये हो गया आपका आंसर। ठीक है, क्लियर। एक और एग्जांपल लेते हैं, find tens complement complement of nine seven zero one five. इसका करा टेंस कम्प्लीमेंट निकालिए। टेंस कम्प्लीमेंट निकालने के लिए फिर क्या करेंगे, पहले इसका नाइन एंस कम्प्लीमेंट निकालेंगे, नाइन्थ कम्प्लीमेंट कैसे निकालेंगे, ये कितना डिजिट का नंबर दिया हुआ है, पाँच, एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पे मान लीजिए हम चार लिख लेते हैं, ठीक है, यहाँ लिख लीजिए चार, पाँच डिजिट का ये नंबर दिया हुआ है, तो पाँच डिजिट का नंबर ये दिया हुआ है, तो पाँच ठो नौ लिख लेंगे, दो तीन चार पाँच, पाँच डिजिट का नंबर दिया हुआ है तो पाँच ठो नौ लिख लेंगे और उसमें से इसको गिवन नंबर को घटा देंगे, तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा फाइव, ये आ जाएगा एट, नाइन, टू और ये जीरो। ये क्या निकल गया, ये नाइन्थ कम्प्लीमेंट निकल गया। अब क्या हमको क्वेश्चन में पूछ रहा है, टेंथ कम्प्लीमेंट, हमको पूछ रहा है टेंथ कम्प्लीमेंट, तो क्या करना है, टेंथ कम्प्लीमेंट के लिए नंबर में क्या ऐड करना है, वन ऐड करना है, तो ये हो जाएगा सिक्स एट नाइन टू, ये हो गया हमारा आंसर, ये हमारा हो गया फाइनल आंसर, ये हमारा हो गया आंसर। क्लियर।
नोट कर लिए। अब एट्स कंप्लीमेंट एक बता देते हैं। Find eights complement, find eight eights complement of seven four two one, seven four two one zero. इसका निकालना है आपको एट एस कम्प्लीमेंट। तो क्या करेंगे, पहले इसका सेवन कम्प्लीमेंट निकाल देंगे। सेवन कम्प्लीमेंट ऑफ जो गिवन नंबर है उसका निकाल देंगे सेवन कम्प्लीमेंट। तो कैसे निकालेंगे, तो कितना डिजिट का नंबर है, तो देखिए पाँच, एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच ठो सात लिख लेंगे और उसमें से गिवन नंबर को घटा देंगे जो गिवन नंबर दिया हुआ है क्वेश्चन में। तो ये कितना आ जाएगा, घटाने के बाद ये आ गया इतना। आप क्या करेंगे, फॉर एट एस कंप्लीमेंट क्या करना है, सेवन एस कंप्लीमेंट में वन ऐड कर देना है। तो ये हो जाएगा आठ और सात और एक कितना होता है, सात और एक होता है आठ, सात और एक होता है आठ। तो आठ को आठ से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, एक बार में जाएगा और यहाँ क्या आ जाएगा जीरो। तो आठ को जब हम बदलेंगे ऑक्टल में तो ये होता है टेन, आठ को जब ऑक्टल में बदलेंगे तो टेन, तो टेन हो जाएगा। तो ये यूनिट डिजिट है जीरो, तो यहाँ हो जाएगा जीरो और कैरी कितना जाएगा, कैरी जाएगा वन। अब वन को सिक्स में ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा सेवन, और ये हो गया फाइव थ्री, ये हो गया आपका आंसर। ठीक है, तो उम्मीद है कि आप लोगों को आज अरिथमेटिक ऑपरेशन बाइनरी नंबर का और हेक्सा का ऑक्टल का ये सारे बाइनरी एडिशन सब्ट्रैक्शन आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और साथ ही साथ आप लोगों का आर एस कम्प्लीमेंट और आर माइनस वन कम्प्लीमेंट ये भी पूरा तरह से क्लियर हो गया होगा। ठीक है, तो इसी के साथ इस वीडियो को हम समाप्त करते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को पूरा क्लियर हो गया होगा, कोई डाउट नहीं बचा होगा। और डाउट भी अगर होगा तो दो बार या तीन बार वीडियो को देखिएगा ध्यान से, हमको पूरा उम्मीद है कि क्लियर हो जाएगा। फिर भी क्लियर नहीं होगा तो आप कमेंट में लिख सकते हैं कि सर थोड़ा गाइड कर दीजिए, मेरा क्लियर नहीं हुआ है। ठीक है, वीडियो देखने के बाद। तो इस तरह से हम लोगों का ये क्लास कंप्लीट हो गया। अगले क्लास में हम लोग नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे।
ठीक है? तो अभी के लिए हम लोग इस वीडियो को समाप्त करते हैं। आप लोग अगर चैनल पे नए हैं, अगर B.Tech के स्टूडेंट हैं, अगर आप लोग डिप्लोमा के स्टूडेंट हैं, गवर्नमेंट जॉब का प्रिपरेशन कर रहे हैं, गेट का प्रिपरेशन कर रहे हैं, IES का प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो डेफिनेटली आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने फ्रेंड से भी शेयर कर सकते हैं। Electronics एंड टेलीकम्युनिकेशन का पूरा सब्जेक्ट मैं कवर करूंगा एक एक करके। अभी डिजिटल चल रही है हम लोगों की, और जितने भी गवर्नमेंट जॉब होते हैं डिप्लोमा लेवल पे या आपके B.Tech लेवल पे, वो पूरा तरह से इसमें कवर किया जाएगा। एक भी क्वेश्चन नोट्स के बाहर से नहीं आएगा, स्पेशली डिप्लोमा एग्जाम के लिए तो एक भी क्वेश्चन मेरे नोट्स से बाहर से नहीं आएगा। आप अच्छे से कर लीजिएगा, आपका अच्छा रैंक आ जाएगा। ठीक है, तो मैं वीडियो को समाप्त करता हूँ। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सपोर्ट करिएगा, और मैं नेक्स्ट वीडियो में फिर आता हूँ।